नमस्कार, जय हिंद। मैं आरपी सिंह आप सभी का बहुत ही खास प्रोग्राम में स्वागत करता हूं। ये प्रोग्राम इसलिए भी खास है क्योंकि यहाँ पे हम बच्चों से सीधे बातचीत करते हैं और साथ ही हमारे साथ इस स्कूल, कॉलेज या जो भी एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं उनके चेयरमैन से लेकर के हमारी कोशिश होती है कि उसके जो टीचर्स हैं जो कि आप लोगों को पढ़ा रहे हैं उनसे भी हम आप लोगों से सीधे वार्ता कराएं। ऐसा नहीं है कि आप उनसे रोज़ वार्ता नहीं करते, लेकिन इस प्रोग्राम में एक स्पेशलाइज्ड वे में आप उनसे बातचीत करते हैं। जो ये क्लासरूम नहीं है लेकिन आप बातचीत करते हैं। दर्शकों, आज हम Sant Haridas senior secondary public school जो कि 1985 में इस्टेब्लिश हुआ उसमें है, और साथ ही यहाँ एक और भी आयाम आया, एक नया इससे अपर ग्रेड हुआ, Sant Haridas college of higher education जो कि 2009 में बना। और हम इस समय इसके जो जय भगवान जी जो चेयरमैन हैं इस कॉलेज के, जो कि एजुकेशन में जिनका नया नाम है, बड़ा नाम है, और वो general secretary of Yoga association of Delhi, जो yoga association of Delhi, yoga association of India के सानिध्य में इस्टेब्लिश हुआ, वो हमारे साथ बैठे हुए हैं। जय भगवान जी। फिर मिसेस सत्यवती देवी जी हैं जो कि इस समय हमारे साथ बैठी हुई हैं, जो पुरानी एचओएस हैं, डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन दिल्ली में रहीं, उनका भी एक बहुत बड़ा एक्सपीरियंस रहा है। फिर आपके प्रिंसिपल डॉक्टर जय भगवान जी हैं जो अपने आप में बड़ा नाम है। आप एक पीएचडी करते हैं, यहाँ आपने दो दो पीएचडी करी हुई हैं, और साथ ही इन्होंने 12 किताबें भी लिखी हैं। अब आप देखिए इनका टाइम मैनेजमेंट कि प्रिंसिपल होने के साथ साथ दो पीएचडी करना और 12 किताबें लिखना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है।
फिर मेरे साथ डॉक्टर नीलम सोनी जी हैं, जो पीएचडी इन मैनेजमेंट हैं। उन्होंने भी करीब पांच किताबें लिखी हैं। फिर मेरे साथ डॉक्टर मधु श्रीवास्तव जी हैं, जो असिस्टेंट प्रोफेसर हैं और ये भी एक बहुत एक्सपीरियंस टीचर हैं। इकोनॉमिक्स में इन्होंने अपना हायर एजुकेशन करी है। इसके साथ ही बच्चों, हमारे साथ डॉक्टर जॉनी हुडा जी हैं, जो असिस्टेंट प्रोफेसर हैं और पीएचडी इन एजुकेशन हैं। मेरा सौभाग्य है कि आज मेरे साथ श्री आर एस मानव साहब हैं, जो former secretary general shooting ball federation of India, expertise in sports हैं। वैसे देखने से भी ये लगता है अभी भी काफ़ी दमखम से ये काम कर रहे हैं। और श्री डॉक्टर श्री किशन जी हैं, जो कि मेरे साथ लगातार बने हुए हैं और अगर कहा जाए तो ये श्री किशन का ही रोल प्ले कर रहे हैं, जो कि काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट हैं। इसके साथ साथ कैरियर काउंसिल वगैरह बहुत सी चीज़ें ये करते रहते हैं। इनके एक्सपर्टीज़ को तो आप हमेशा और हमारे दर्शक लगातार देख रहे हैं। फिर मेरे साथ एक और पैनलिस्ट हैं डॉक्टर प्रशांत करण जी, श्री प्रशांत करण जी, जो एजुकेशन और साथ ही कैरियर कोच हैं, जो कि एजुकेशनिस्ट हैं और साथ ही कैरियर कोच हैं। तो बच्चों, मैं आपसे एक बार यह प्रार्थना करता हूं, मैं आग्रह करता हूं कि इस पैनल का आप लोग एक बार जोरदार ताली बजा के स्वागत करें। साथ ही आज मैं आपको बताऊंगा कि हम लोगों को एक और चीज़ देखने को मिली। यहाँ के बच्चों ने एक साइंस एग्जीबिशन लगाई थी जब हमारी टीम यहाँ थी, और मैंने देखा कि छोटे-छोटे बच्चे जो बहुत अच्छे-अच्छे मॉडल बनाए हैं। कुछ मॉडल आप इस समय टीवी स्क्रीन पे देख रहे होंगे, उसका उद्घाटन हुआ और साथ में बच्चों ने जो मॉडल बनाए थे उनको यहाँ के टीचरों ने काफ़ी सराहा।
हम आगे हम आगे हम आगे बढ़ते जाएंगे। हम आगे हम आगे हम आगे बढ़ते जाएंगे। हम आगे हम आगे हम आगे बढ़ते जाएंगे। हम आगे हम आगे हम आगे बढ़ते जाएंगे।
शिक्षा के हम भी संग संग हम बढ़ते जाएंगे, ऊंचाइयां नहीं बनाएंगे। संग संग हम बढ़ते जाएंगे, ऊंचाइयां नहीं बनाएंगे। ज्ञान के भंडार में हम ज्ञान दीप जलाएंगे।
हम आगे हम आगे हम आगे बढ़ते जाएंगे। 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 हम आगे हम आगे हम आगे बढ़ते जाएंगे।
सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया। जीवन संकल्प है हमारा, नई रोशनी लाएंगे।
बेसिकली बच्चों बात एक है कि आपने जो मेहनत करी, अगर आपके टीचर और आपके चेयरमैन और प्रिंसिपल उनकी सराहना कर देते हैं तो अपने आप में यही उसका एक सबसे बड़ा रिवार्ड है। ये बात आप मानते हैं या नहीं मानते हैं? अगर मानते हैं तो ताली बजाइए।
अब मैं आग्रह करता हूँ मिसेस सत्यवती देवी जी से कि वो अपने आशीर्वचन आपको दें। सत्यवती जी।
प्यारे बच्चों, जीवन एक बहुत बड़ी जर्नी होती है और आपके छोटे बचपन से शुरुआत हो जाती है। जैसे जैसे आप बढ़ते हो, आपको लगता है कि हमारे, मुझे क्या बनना है, मुझे क्या करना है, तो बहुत सारे विचार आपके दिमाग में आते होंगे। उस वक्त आपके माता-पिता, आपके शिक्षक, आपके साथ सारे जो भी आपके कांटेक्ट में आते हैं। अगर हम संस्था की बात करें, शिक्षण संस्थाएं की बात करें, तो आपका विद्यालय इसमें बहुत बड़ा रोल अदा करता है। वहाँ पर आपको नर्सरी क्लास से ही आपको समय-समय पर सुझाव दिए जाते हैं, आपको गाइडेंस दी जाती है। जैसे ही आप सिक्स, सेवेंथ, एट में आते हैं, आपको लगता है कि मुझे क्या करना है, मुझे क्या करना चाहिए। आपके अंदर बहुत प्रतिभाएं होती हैं, लेकिन उसको सही दिशा की तरफ ले जाना गुरुजनों का, माता-पिता का बहुत बड़ा हाथ होता है। जैसे जैसे आप और आगे चलते हैं, टेंथ में आते हैं, क्योंकि टेंथ तक बेसिक एजुकेशन है। जैसे ही आप आगे जाते हैं तो आपको लगता है कि मुझे किस तरफ जाना है। कॉमर्स, आर्ट्स, साइंस, ये तो पहले से हम जानते हैं। वोकेशनल एजुकेशन, छोटे-छोटे और हमारे डिप्लोमा कोर्सेज आ जाते हैं। तो एक बहुत वास्ट एरिया है आपको समझने के लिए। तो इसमें आपके, मैं आपको, मैं अपनी ओर से बताना चाहूँगी कि हमारे बहुत सारे काउंसलर्स होते हैं, एजुकेशन में आपको बताते हैं कि आगे आपको क्या करना है। तो बहुत कुछ आपके पास रास्ते हैं, बहुत, अ, आपके पास माता-पिता के माध्यम से, टीचर्स के माध्यम से, काउंसलर के माध्यम से बहुत ऐसे फील्ड हैं जो आपको पग पग पर आपकी सहायता करते हैं। तो बहुत आप सोच समझ कर अपने कैरियर को, अपने जीवन को आगे सुंदर और सुखमय बना सकते हैं।
बच्चों, अभी आपने देखा और बहुत ज़ोरदार तालियां बजाई, बजाना भी चाहिए क्योंकि सत्यवती देवी जी ने बहुत ही अच्छा गाइडेंस आपको दिया। उनका दो बातें जो अभी उन्होंने बहुत अपने शॉर्ट उसमें बोली वो बहुत ही अच्छी थी कि हर बच्चे में एक प्रतिभा है और उस प्रतिभा को आगे बढ़ाना एक शिक्षण संस्थान और टीचर्स का काम है, जो कि मेरे समझ में उनके नेतृत्व में बहुत ही बखूबी हो रहा है। अब मैं डॉक्टर जय भगवान जी, जो प्रिंसिपल हैं Sant Haridas college of higher education के, उनसे निवेदन करता हूं कि वो दो शब्द बोलें। वैसे पहले भी मैंने आपको बताया है कि इन्होंने दो दो पीएचडी की हैं, अनेकों किताबें लिखी हैं, तो इनके पास तो ज्ञान का भंडार होगा। लेकिन मैं निवेदन करता हूं कि बहुत कम शब्दों में वह आपको आपका, आपको बताएं कि आखिर कैसे आप आगे बढ़ें और अपने कैरियर को संभालें।
सभी को नमस्कार। प्यारे बच्चों, जैसा सर ने प्रश्न किया है कि हमारे विद्यार्थी जीवन में आगे कैसे बढ़ें, एक बालक सबसे पहले जब घर से बाहर कदम रखता है और समाज से जुड़ता है तो उसके लिए विद्यालय ही पहली संस्था होती है जिसके साथ वो जुड़ता है। विद्यालय में शिक्षण अधिगम प्रक्रियाओं के माध्यम से हम अपनी पढ़ाई करते हैं। पाठ्यक्रम में निर्धारित पुस्तकों को पढ़ लेना, उसमें जो प्रश्न किए गए हैं उनका जवाब दे देना, अंक प्राप्त कर लेना, केवल मात्र पढ़ाई यही नहीं है। ये ठीक है कि एक प्रक्रिया का प्रमुख हिस्सा है, लेकिन विद्यालय एक ऐसी संस्था है जिस प्रकार हम अपने घर परिवार और अपनी सराउंडिंग में, अपने समाज में जो कुछ सीखते हैं उसका पोषण, हमारे व्यक्तित्व का विकास विद्यालय की गतिविधियों से शुरू हो जाता है। विद्यालय एक ऐसी संस्था है जहां हमारी प्रतिभाओं को मंच मिलता है। हम पढ़ाई लिखाई के साथ-साथ खेलों का, सांस्कृतिक कार्यक्रमों का जो भी आयोजन करते हैं उसमें हमारी हिस्सेदारी होती है, भागीदारी होती है, सहभागिता होती है और ये अवसर विद्यालय जैसी संस्थाओं से ही मिलता है जहां पर इंडिविजुअल की जो पर्सनैलिटी है, एक बालक के अंदर जो छिपी हुई प्रतिभा है उसको उजागर करने का, उसको प्रतिष्ठित करने का, उसको प्रकट करने का सबसे बड़ा अवसर, सबसे बड़ा मंच मैं मानता हूं कि विद्यालय है। शिक्षा, संस्कार, स्वास्थ्य, ये सारी चीजें हमें एक विद्यालय की गतिविधियों से सीखने को मिलती हैं। जितना अच्छा आयोजन शिक्षण अधिगम प्रक्रियाएं जितनी भी हैं उनके साथ-साथ अन्य जो जिसको आप को-करिकुलर एक्टिविटीज कहते हैं वो जितनी बेहतरीन होंगी उतना हमारा व्यक्तित्व विकसित होगा। और मैं आप सबको अपनी तरफ से सलाह देना चाहूँगा कि विद्यालय की जितनी भी गतिविधियां होती हैं उसमें हम सबको अपनी रुचि के अनुसार बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना चाहिए, ताकि हम जो आप नई एजुकेशन पॉलिसी आई है एनईपी 2020, उसमें होलिस्टिक अप्रोच की बात की गई है।
उसका सीधा संबंध हमारे सर्वांगीण विकास से है, व्यक्तित्व के सर्वांगीण विकास से है। और जब इंडिविजुअल का, एक एक बालक इस देश का अपने व्यक्तित्व का संपूर्ण विकास कर लेगा तो निश्चित रूप से भारत दो तक क्या हो जाएगा? विकसित राष्ट्र बन जाएगा, कोई नहीं रोक सकता। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का आजकल एक पोर्टल चल रहा है, उस पर हम अपने आप को रजिस्टर्ड करते हैं और वहां हमारे से सुझाव मांगे गए हैं, भारत को विकसित राष्ट्र बनाने के लिए हम क्या योगदान देंगे, हम क्या करेंगे और क्या हम सरकार को सुझाव दे सकते हैं। तो एक विद्यार्थी के रूप में, एक संस्था के रूप में हम इन सारी गतिविधियों से जुड़ें और अपने सुझाव सबसे पहले इंडिविजुअल का, एकल व्यक्ति का, हम अपने आप का किस तरह से विकास करेंगे और कैसे भारत का एक समृद्ध नागरिक बन पाएंगे। और भारत का प्रत्येक नागरिक समृद्ध नागरिक होगा शिक्षा से, संस्कार से, रोजगार से, तो भारत विकसित राष्ट्र होगा। तो ऐसी शुभकामनाएं आपको देता हूं और आशा और अपेक्षा भी यही है कि आप इस भारत के एक समृद्ध नागरिक के रूप में विकसित होंगे, फले फूलेंगे और अपने आप के साथ साथ अपने समाज और राष्ट्र को दिशा प्रदान करेंगे। धन्यवाद।
Thank you.
प्रिंसिपल साहब को बहुत बहुत धन्यवाद। और बच्चों ने भी जो तालियां बजाई उससे लगा कि उनको भी उनकी बातें बहुत ही प्रेरणादायक लगी। अब मैं अपने दूसरे साथी डॉक्टर नीलम सोनी जी से आग्रह करूंगा कि वो दो शब्द बच्चों से कहें, जो उनके विचार हैं, दो शब्द ही नहीं, जो उनके विचार हैं वो रखें। Doctor Neelam ji.
Thank you sir. सबसे पहले मैं पैनलिस्ट और अपने प्यारे विद्यार्थियों को नमस्कार करना चाहूँगी। सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। आज हमारे जीवन में अनुशासन एक बहुत ही महत्वपूर्ण है। सफलता प्राप्त करने के लिए अनुशासन का पालन करना बहुत ज़रूरी है। समय सारणी बना करके चलना बहुत ज़रूरी है। आप सभी ने एक संस्कृत श्लोक को सुना होगा, काकचेष्टा बकोध्यानम स्वान निंद्रा तात्वेश्चा, सुना होगा आपने सभी। इसका मतलब यह है कि पांच मुख्य जो अनुशासन और लक्षणों को लेते हुए विद्यार्थियों को अपने जीवन में इन सब को अनुपालन करना चाहिए जिससे सफलता प्राप्त की जा सके। आज इस शो के माध्यम से, आज इस पैनल डिस्कशन के माध्यम से आपको अपने विभिन्न प्रकार के प्रश्नों का जवाब मिलेगा, जिसमें आप लाइक विद्यार्थियों को अपने जीवन में बहुत सारे टर्निंग पॉइंट्स होते हैं। टेंथ के बाद कंफ्यूजन क्रिएट होता है कि हमें किस विषय का चुनाव करना चाहिए सफलता प्राप्त करने के लिए, अपने जीवन में अपने अ, अपनी जो उपलब्धियां प्राप्त करने के लिए किस विषय को हम चुनें।
दूसरा टर्निंग पॉइंट हमारे जीवन में आता है ट्वेल्थ के बाद, कि हम किस तरह अपनी हायर एजुकेशन को कंप्लीट करें और कैसे अपनी सफलता को प्राप्त करें। तो इन सभी सफल इन सभी प्रश्नों का जवाब इस शो के माध्यम से आज आप लोग को मिलेगा। धन्यवाद।
धन्यवाद डॉक्टर नीलम जी। अब मैं डॉक्टर मधु श्रीवास्तव जी से आग्रह करता हूं कि वो भी बच्चों को अपनी गाइडेंस दें। वैसे तो वो रोज़ ही देती हैं, लेकिन इस मंच पे बैठ के थोड़े से अलग सब्जेक्ट से रिलेटेड या उनके कैरियर से रिलेटेड कोई गाइडेंस हो तो दें।
A very warm good morning to all of you, the, all the panelists and the dear students. Uh, जैसा कि हमने अभी चर्चा की इन जनरल वे में कि नई शिक्षा नीति जो आई है या बच्चों के अंदर, जैसा मैम ने भी बताया शुरुआत में कि खुशी बहुत बड़ी चीज़ है और बच्चे कभी भी प्रेशर में खुश नहीं रह सकते। बच्चों को एंग्जाइटी, स्ट्रेस और प्रेशर से दूर रखना है। और नई शिक्षा नीति में अगर मैं स्पेसिफिकली बात करूं तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है सब्जेक्ट ऑप्शन। टेंथ तक तो आपको पता है सभी को सभी विषय पढ़ने हैं, बेसिक एजुकेशन जो होती है सभी को सारे विषयों में उत्तीर्ण होना है, साथ में करिकुलर एस्पेक्ट्स हों, को करिकुलर एस्पेक्ट्स हों, सारे एस्पेक्ट्स को आप डील करते हैं आपके होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए। सबसे बड़ा मोड़ आता है जीवन का दसवीं के बाद कि हम किस सब्जेक्ट में जाएं, क्या करें। कई बार हमारे पास ऐसे भी ऑप्शन आते हैं जिसमें हमारा इंटरेस्ट नहीं होता, ना हमारे अंदर एबिलिटी होती है, लेकिन फोर्सफुली हमें वो सब्जेक्ट दिया जाता है। तो हमारी जो नई शिक्षा नीति आई है इसके अंतर्गत आपके पास ये चॉइस होती है कि आप कोई भी सब्जेक्ट ऑप्ट कर सकते हैं as per your interest and ability. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आप लोगों को पता होनी चाहिए। इसको हम कहते हैं फ्लेक्सिबिलिटी इन करिकुलम। जैसे आप मैथमेटिक्स के साथ हिंदी भी ले सकते हैं, आप संस्कृत ले सकते हैं, आप भारत की अन्य भाषाएं पढ़ सकते हैं, साथ में आप स्पोर्ट्स में जा सकते हैं, आर्ट एंड क्राफ्ट ले सकते हैं। तो इस शिक्षा नीति में ये जो फ्लेक्सिबिलिटी आई है, ये जो होलिस्टिक डेवलपमेंट बच्चों के लिए लाया गया है, ये कहीं ना कहीं आप लोगों को आगे बढ़ने में बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। और इससे रिलेटेड कोई भी आपके मन में प्रश्न हो तो वो ज़रूर आप अपने पैनलिस्ट हम सबके सामने रखें। हम कोशिश करेंगे कि हम आपकी डाउट्स को क्लियर करें। Thank you.
धन्यवाद डॉक्टर श्रीवास्तव जी। अब मैं आपको धन्यवाद करते हुए मैं निवेदन करूंगा डॉक्टर जोनी हुड्डा जी से कि वो भी उनके मन में जो गाइडेंस हो या जो वो गाइड कर सकती हों, जो बेटर समझती हों स्टूडेंट के लिए, वो स्टूडेंट को बताएं।
For inviting me for this panel discussion. And मुझे लगता है कि इस तरीके के पैनल डिस्कशंस होते रहने चाहिए बच्चों के सामने, और बहुत अच्छा लगा आज हम उस स्टेज के सामने ये पैनल डिस्कस कर रहे हैं जहां पर बच्चों में बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट आता है करियर के रिगार्डिंग, सब्जेक्ट ऑप्शंस के रिगार्डिंग। और आज का दिन ही बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सबके सामने एक अपॉर्चुनिटी है अपने आप को समझने के लिए। बेसिकली सबसे ज़्यादा ज़रूरी है अपने इंटरेस्ट को समझना। जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है उसमें आप अपने इंटरेस्ट को समझते हुए या अपने कैरियर को चूज़ कर सकते हैं। अब वो स्पेशलाइजेशन नहीं रहा कि आप खाली डॉक्टर ही बने या इंजीनियर ही बने तो ही आप कामयाब बनेंगे। आज के टाइम में बहुत सारी फील्ड हैं, आप अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग आप अपनी फील्ड चूज़ कर सकते हैं। आप multiple type of course at one time भी कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगेगा, आप लोगों के क्वेश्चंस भी आएंगे और सभी बहुत ही एक्सपर्ट, एक्सपर्ट एजुकेशनलिस्ट हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं, जो आप लोगों को बहुत ही अच्छी सलाह देंगे, आपके कैरियर ऑप्शन को चुनने में आपको मदद भी करेंगे। Thank you very much sir.
धन्यवाद डॉक्टर जॉनी जी, आपने बच्चों को बहुत अच्छे टिप्स बताए बहुत ही शॉर्ट में। अब मैं एक दूसरे डॉक्टर श्री किशन जी से, जो कि काउंसलर हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं और आपके कैरियर की गाइडेंस के लिए वो उनके पास ज्ञान का भंडार है।
Subharti TV के इस प्रोग्राम में हम लोग आज आए हैं आप लोगों के विद्यालय में, जहां पे हर एजुकेशन के मल्टीपल ऑप्शंस, प्लेटफॉर्म्स और स्किल एजुकेशन, वोकेशनल कोर्सेज की जो भी क्लियरिटी आपको चाहिए उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। अगर मैं मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स की बात करता हूं तो मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कि हमें एक ही तरीके की एजुकेशन अलग-अलग जगह मिल रही है और वो अलग-अलग जगह मिल रही है तो क्या हर जगह हमें सेम वैल्यू करती है, उनका रिकग्निशन सेम है, और हमें लाइफ में कभी भी किसी भी तरीके की एजुकेशन अगर हम किसी मोड से लेते हैं, अगर मैं जिक्र करूं कि रेगुलर एजुकेशन आप ट्वेल्थ पास आउट के बाद में अपनी ग्रेजुएशन कॉलेजेस वगैरह में जाके कंप्लीट करते हैं। बहुत सारे बच्चे हैं जिनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती, वो दूसरा प्लेटफॉर्म चूज करने की कोशिश करते हैं कि वो डिस्टेंस में जाते हैं, ऑनलाइन एजुकेशन में जाते हैं। बट कहीं ना कहीं एक स्ट्रेस, एक मिथ हमारे दिमाग में रहता है कि क्या इन प्लेटफॉर्म से एजुकेशन लेने के बाद मैं गवर्नमेंट जॉब में जा पाऊंगा, मैं वो अपॉर्चुनिटी ग्रैब कर पाऊंगा जो रेगुलर स्टूडेंट कर रहे हैं। हर एक चीज़ का अपना एक एक्सपीरियंस होता है।
अगर आप रेगुलर एजुकेशन कर रहे हैं तो आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है कि आप वन टू वन इंटरेक्ट कर रहे हैं और अपनी चीज़ें उसी इन्वायरमेंट में जाके सीख रहे हैं। जैसा कि आप अपने कॉलेजेस वगैरह में आते हैं, वहाँ पे आप सभी टीचर्स के साथ में कांटेक्ट करते हैं और अपनी बातों को रखते हैं। डिस्टेंस में आपके पास कंटेंट होता है जिसको आप लोग अपना स्टडी करते हैं और आप अपने एग्जाम देते हैं। मैं यहाँ पे आप लोगों को क्लियर कर दूं कि सभी प्लेटफॉर्म्स की वैल्यू सेम है, चाहे आप रेगुलर पढ़ें, चाहे आप डिस्टेंस से पढ़ें, ऑनलाइन पढ़ें, आपकी सभी की वैल्यू सेम है। अगर आपको यूपीएससी क्रैक करना है तो आप अपना फॉर्म बखूबी भर सकते हैं। यहाँ आपको बेनिफिट क्या मिलने वाला है? अगर आप सिंपल ग्रेजुएशन करते हैं तो आप किसी भी इंडस्ट्री में अगर आप एंटर करना चाहते हैं, अगर आपको लगता है कि मैं ग्रेजुएशन के बाद आगे नहीं पढ़ पाऊँगा और मुझे अब काम करना होगा, मेरे घर के हालात ऐसे हैं जो आपकी इकोनॉमिकल कंडीशन को कहीं ना कहीं आपकी रेगुलर एजुकेशन को अलाउ नहीं कर रही आपकी इकोनॉमिकल कंडीशन, तो आप उस सिचुएशन में अगर आप डिस्टेंस एजुकेशन से पढ़े हैं और साथ साथ आपने वोकेशनल कोर्स किया तो आप इंडस्ट्री के लिए रेडी हो गए। और किसी भी सिचुएशन में इंडस्ट्री आपको उस कैंडिडेट को प्रेफरेंस देगी जो रेडी टू वर्क है, जिसको ट्रेन ना करना पड़े, जो ऑलरेडी ट्रेंड है। तो अलग-अलग तरीके के आयाम हैं, अलग-अलग तरीके के प्लेटफॉर्म हैं जिनके माध्यम से आप एजुकेशन ले सकते हैं। आपके मल्टीपल थॉट्स, कंफ्यूजन बहुत सारे आपके माइंड में पॉपअप कर रहे होंगे कि मैं ये करूं, मैं ये करूं, मैं किससे पूछूं, किस तरीके की गाइडेंस लूं, मैं अपने सिलेक्शन, स्ट्रीम सिलेक्शन में कैसे करूं। तो ये बहुत सारी चीज़ें आपके दिमाग में आ रही होंगी। तो मैं यहाँ आप सभी से अनुरोध करूंगा कि जो भी क्वेश्चन आपके मन में आ रहा है, बेझिझक आप अपना क्वेश्चन रखें, अपनी बातें पूछें, अपने बिहेवियर के बारे में, अपने स्टडी पैटर्न के बारे में, अपने स्ट्रेस के बारे में, मैनेजमेंट के बारे में, जो भी चीज़ें आपने पूछनी है वो आप ज़रूर खुल के पूछें, क्योंकि आपके क्वेश्चन आपको गति दे पाएंगे। अगर आप अपने क्वेश्चन को दबा के बैठे रहेंगे तो सामने वाला आपकी चाह के भी मदद नहीं कर पाएगा। तो इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखें कि इस पैनल का आप जितना भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं आप ज़रूर उठाएं। आपको लगातार आपके क्वेश्चंस के लिए आ, उनके आंसर्स मिलते रहेंगे और सेटिस्फैक्ट्री आंसर मिलते रहेंगे।
धन्यवाद डॉक्टर श्री कृष्ण जी। मेन बात यह है कि उन्होंने बताया कि आपको वो आंसर मिलेंगे, यहाँ भी मिलेंगे, और जो प्रोग्राम चलेगा उस समय स्क्रीन में नीचे वो नंबर चलते रहेंगे, जिसमें कि व्हाट्सएप भी होगा, नंबर भी होंगे, साथ में ईमेल आईडी भी होंगी, जिन पे कि आप इस प्रोग्राम के बाद भी जब कभी भी आपका मन हो, हो सकता है कि एक साल बाद आपको लगे कि नहीं मुझे किसी कैरियर काउंसलर से बात करनी है, मैं थोड़ा भटक गया हूँ या भटक गई हूँ, तो भी आप वो नंबर यूज़ करके उस पर बात करके एक गाइडेंस प्राप्त कर सकती हैं। मैं अब Sant Haridas senior secondary public school और Sant Haridas college of higher education से जुड़े सभी लोगों को इस मंच से मैं बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहता हूं। तो मैं इस प्रार्थना के साथ हमारे इन बच्चों को बढ़िया से बढ़िया एजुकेशन देकर अपने देश का नाम रोशन करने के लिए हौसला बढ़ाएं, उनको शिक्षित करें, उनको संस्कारित करें। भारत माता की। पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।